चार्ट के बारे में भी है कि इसका जोड़ जात पूरी डिली में नहीं है तो मैं यहां से चार्ट खाके जाती हूँ और इनकी साथ बहुत अच्छा है यह है जी कलमी वड़ा की प्लेट सत्तर रुबे की यह है सबसे टेम्टिंग चार्ट उपर जाबात है भाई देखरो कि आप भैतरी कांजी वड़ा है तो आज मैं आपको लेकर आए हूँ चांदी चौक में एक ऐसी दुकान पर जो की है साथ साल पुरानी खिलाती है सबसे बहतरी चार्ट और लोग कहते हैं अगर आपने एक बार इनके इहां की चार्ट खाली ना तो आप बाकी सारी जगाओं का स्वात बुल जाओगे चार्ट के साथ साथ इनका जो कांजी वड़ा है वह भी बहुत लाजवाब है लेकि चलता हो आपको अंकल के अल डग सवाण जो है उसको यहां पे लिवल उने रखा हो यहां लाग सब्सिति आप जेसे लोगता आप यहां लुक्त ताख खी वहां पर यहां पर लगता नहीं तीमिंग की एक बजह सें गए मसल din है तो एफ सफ सानकने बागे तरह शोटा के दोस्ट दोसा जाए आप आप अजया जारी है कि अलाने कि प्रफित और इसके अंदर प्रफित प्रफित जो कि डिप किया जाता है सबसे पहले आप देखेंगे दही के अंदर और पापडी को भी डिप किया जाता है ये मीठी सौट के साथ ये देखे भाई ये साथ 70 रुवी की ये प्लेट रहती है बहुत अमेजिंग और उसके उपर या गए कचालू कचालू आपको यहां 300 65 दिन मिलते हैं उसके बाद या पर शागए आलू साथ में आगए इसमें आप देखेंगे थोड़े से मटर ये देखे वाई ये है सबसे टेम्टिंग चार्ट उपर ये नमक साथ में आएगा जिसमें जीरा पाउडर उपर ये पीली मिर्ची और अब एक एक करके डाली जाएगी जिसमें दही सबसे पहले आगी जी ठंडी ठंडी रहती है देखिए उसके साथ यहां पर आगई ये मीठी वाली चटनी यानि की मीठी वाली सौट और उपर शागए अद्रक और हरी मिर्ची के लच्चे और फिनिश करने के लिए उपर शे धनी और पूदीने की चटनी ये 365 दिन आपको ये कांजी वाड़ा जो है वो सर्फ किया जाता और ये भी सूपर अटेम्टिंग है उपर से डाले जाएगे धनी पूदीने की चटनी और यह हो गया बैतरी इंगलास कांजी वाड़े का तियार आपका कांजी वाड़ा फेवरिट है तो ज़रा मुझे कमेंट सिर्फ पापडी की प्लेट आठ पीस ठाले जाना चार पीस को डिप या जाता है सोट के अंदर चार पीस को डिप के जाते हैं ये भी सत्तोर भी present रहती है आप देखेंगे पहले चार पापडी को लिए गया गया च्रो एक रोग बाकी ग्र Wait मेगे म उसमें यह चने उपर शाय नमक साथ मागे जिसमें भुना हुआ जीरा और सामें पीली वाली मिर्चि अब एक करके उपर दभाई और सौट ढाली जाती है यह देखे सबसे बहुत पर शागे यह डाई साथ में आ गए जिए हमीठी वाली सौट और उपर से फिनिश करने के लि उपर से आगे जी ये काले वेला जीरा, साथ में इसके उपर आगे ये पीली वाली मिर्ची और एके करके अब आएंगे इसमें सबसे पहले ये धाई, क्वांटिटी आप देख सकते हैं कि भर भर के डाली जाते हैं, अगर आपको दुबारा से चत्नी या कुछ भी डलवानों अब एक्स्टा डलवा सकते हैं, यह आ गई जी उपर से मीठी वाली सौट और यहां से आ गई उपर हरी वाली चत्नी, साथ में अद्रक के लच्छे और यह हो गई जी भल्ले की प्लेट त्यार सत्तर रुवे की लगने जा रहा है कल्मी वड़ा की प्लेट, कल्मी वड़ा जाए जाते हैं, आप देखें इसको यहां पर प्लेट को किस तरीके से तयार किया जाता है, तो दो पीस द्थाई में, दो पीस सौट में, उपर जागे जी कचालू, उसके बाद उपर जागी ऑलू, और शाथ में आ गे जी चने यह देखें, साथ में आ गई अपर से नमक, यह आगए जी आपका जीरा पाउडर यह आगे ंपर से पीली मिर्ची यह देखे अब आएगी उपर से यह दाही यह आगए। पर से ये मीठी सौट अद्रक के लच्छे हरी मिर्ची और साथ में आगई जी हरी वली चट्नी यह जी कल्मी वड़ा की प्लेट सत्तर रुबे की क्या आपने कभी कल्मी वड़ा खाया जरह मुझे कमेंट्स में जाके बता हूँ तो शुरुवाद केसे वह इंका जी शुरुवाद बहुत हमारे पिदाजी ने की ताजी के करने के साथ-साथ हमारे बड़े भाई और भाई छोटे हम बाई है सुनिल कुमार हम ने दी और इसको वाल्टी तो बरावर उसी चीज को लेते हुए हम चलते रहे हैं तो हमारे चाहिटम होती है कांजी बड़ा दैवड़ा पापडी कलमी बड़ा दैजोंत की पकोरी तो शुरु से यही सेटप है और इसका जो है एक कांजी बड़े का 60 रुपे दाम है अब बल्ले पापडी चाट का जो है सतर रुपे दाम है तो बहुत सारी जगह मिलती है लेकिन आपकी चाड इतनी खास क्यों है जी आपकी इसकी क्वालिटी मेंटेन है भाई तो तरी वीडियो बहुत तो इसकी चाड की वही चीज का स्वात बरकरार है अभी एक और लो और कल्मी वड़ा जो है वो 300 जो आपका कांजी वड़ा है ती प्यो रुषी की बनीविया तो इसका स्वात वही जाय कभ पुराना भरकरार है किताजी के टैम का मसाला ठीक हल्का अभी अभी अंकल नहीं यहां पे कांजी वड़ा खाय अंकल कपसे आ रहे हो कैसा लगता है कांजी वड़ा तो जब भी चाड़ी जो गाते हो कांजी जाती हो तो मैं यहां से चाड़ खाके जाती हो और इनकी साथ बहुत अच्छा है बहुत टिस्की है तो इसके खाए भी नहीं हम जाते लिए है 90% लोग जो यहां पर आ रहे है ना वो दही बले का स्वाद ले लेकिन मैं चाहता था कि जो कल्मी वड़ा उसका स्वाद में आ हाथ का भाई इतना लाजवाब है ना की मतलब लट्स लगने वलिए आपको कल्मी वड़ा लाजवाब है धाई भले भी जा लेते हैं और उसके बाद आपको कांजी वड़े का जो स्वाद है नो भी बताता कि यह जी भले और पर प्लेट में ने यहां पर देखा कि सब पापडी खाते हैं और बताते हैं कैसा इसका स्वाद देखें जो चाट का सी जाइका होता है वो ऐसा होना चाहिए कि वद आप जबान पर रखे और उसका स्वाद भूले ना भूला सके यह बिल्कुल वैसी है मैंने लोगों से बात करी तो नहीं बोला हमने बहुत सारी जवब चाट खाई है लेकिन इनकी जो चाट है इसे आप ए कैसी लगी रेकमेंडेशन कांजी वड़े का भी आप्शन अगर वो पीते हैं गर्मियों में सर्दियों में तीन सो पैंसट दिन आपको भी सर्फ किया जाता है चाट एक नंबर है और जो चाट की शोकीन है वो इसे ट्राइक करे विना ना रहे नहीं सकेंगे आईए का अगली बार हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई जगा पे खाने की तलाश में लेकिन जाते जाते मुझे पता है कि आपके मुमें बहुत सारा पानी आया तो आपको ऐसे नहीं जाने देंगे बिना इसके